बारावे भावकंदर बिराजमान है या दसमेस दसम भाव में बिराजमान हो करके या दसमेस आपके पत्रिका में दूसरे भावकंदर बिराजमान है तो आप राश्टी की रक्षा के लिए परिवार का पालन करने के लिए परिवार की रक्षा के लिए अपने जन्मस्थन से आप दूर रहते हैं आपके माता-पिटा की सुख से अब बंचित रह जाते हैं गई बार आप चाहतर भी जो जिस समय आपके माता-पिटा की मिलनी की इक्षा होती है वहां गुरुकुल की परिंपरा हम प्राचीन काल से देखते हैं हम बोलते थे ना गुरुओं के अहां वहां जातक अपने जीवन में जाता है जो जिसकी पत्रिका में पंचमेस 12 भाव के अंदर बैठा है वहां उस जातक के लिए बता दिया जाता था कि आपका बच्चा बाहर जाने बाला है बाहर से पढ़ाई करने बाला है बाहर रहने बा तो वह बच्चे अपने माता पिता को याद करते हैं जिससे स्नेह करते हैं उसका याद करते हैं समझना होगा कि भृग महाराजी ने दो चीजों का विविचन क्या है दोस्तों अगर आपका पंचमेस 12 भाव के नदर विराजमान है तो आप अपने जन्मस्थान से चाहे नोक्री के लिए बाहर रहते हैं चाहे अपने विवसाय के लिए बाहर रहते हैं या आप एजुकेशन के लिए बाहर रहते हैं लेकिन अपने जन्म स्थान से आप दूर रहते हैं उसका विविचन करना बहुत आवश्यक है और सबसे बड़ी चीजी को बहुत अच्छा प्रश्म जोती चीजी ने किया है कई कंक्तार हम क्या देखते हैं कि हमारे जीन में चाहकर पी अकौन ही प्र Stafford कर रहे ह। हम बाहर तो हैं हमने zoon अपने जीन में सारी भृतिक संसाधन देज़ की रक्षा के लिए राष्टा की रक्شा के लिए या जो दैत्य है। इंसे हमें बचाने के लिए हमें कई बार हम चाह कर भी, या ना चाह कर भी, हम अपने कारे के लिए, अपने एडुकेशन के लिए हम अपने जन्म स्थान से दूर रहते हैं, उस पर बिभीचन जरूर करूँगा, एक महा उपाय बताऊँगा, अगर आपके जिवन में भी इस का प्रभाव बना है कि एगर आपके पास सब कुछ है तो अपने माता-पिता को आप साथ रख सकते हैं और अब्रिग महराजी ने एक चीज बोला कि आपके जीवन में माता-पिता का देखिए दो प्रकार का योग होता है मेरे भाइबैन कई बार आपके जीवन में माता-पित करता है और कई बार देखते है कि बच्चा अपने माता पिटा के वेधना में प्रबिद coronavirus कि उसके जीवन में करमरार रहा है और आपकी पत्रिया तया कि उसका उपाय बताऊँ गा усп student रियन हिटा आपके जुडिया जू सीवारिके सुखों उसे जो आप बंचित योग बना है वह समाप तो हो जाए आपके जोन में आनंदी योग बना है। अगर आप अपने परिवार के साथ नहीं है उनसे दूर है तो ऐसे अब योग बनेंगे उन उपायों के करने से ऐसे आपके ग्रह शांत होंगे जो की जिम्मेदार है आपको परिवार से दूर ले जाने के लिए उपाय आपको अचारेजी देंगे जिन से आप अपने परिवा के साथ रह सकेंगे परिवार की खुशियों को आप बटो सकेंगे कॉल इस पिर हमारे साथ हैदराबाद से सहानी जी है स्वागते साहनी जी पूछे नमस्कार मेडम नमस्ते कैसी है आप मैं अच्छी हूँ मेडम जी पूछी डेटर बार पादा जी पूछी जे मतादी अभी दो ती किसे मेरा फोन लगा था जी मैंने आप से बात की तो घर के बारे में पुछा था जी तो आपने बोला मुंगलवार के दिन गौ और गुर्ट पिसको मैं अर दान लाम कि आप बडान कर दी दो माता ह्यां चाहिए। सीधी परिक्रिमा कर रहा है भवन्त माकान के लिए अपने पूछा था प्रस्ट हाँ तो मा गवमाता के क्योंकि ऐसे मानता है सास्त्रों में कि 84 करोन देवी देवकाव का जो है वास जो है गवमाता के अंदर होता है सुपाय को करिये लाब हुगा कि चलिए अगले कॉलर दिली से मैं सा जूचुके है मनीश स्वागत है पूछिए आठरीय जी चरंट सपस्ट जै मातादी आठरीय के बारे में पूछना बहुत प्रोब्लमार की जी डेट अबर्द बताईये मनीश 26 नॉमबर 1986 सब्सक्राइब का जयन में आपका डेली जी बिल्कुल मनीश जैसे कि आपके पत्रिका का हम भीवेचन कर रहे हैं देख रहे हैं आठरीय जी को उपाए भी बताना प्रोब्लमार की बिल्कुल आप परिशान नहों मैं आपको बताऊंगा उपाए आउस उपाए को करिए और सब्सक्राइब के बिल्कुल बता रहा हूं जैसा कि आपकी पत्रिका का में लगने के अंदर जन्म हुआ लगने के स्वामी मंगल महराजी आपके पत्रिका में चतुरत भाव के अंदर विराजमान है गुरु के साथ में मंगल की यूति हैं सबसे बड़ा जो दोश आपकी सबसे लगा है पित्रदोश लगा है सूर्य सनी जो आपकी पत्रिका में लगने के अंदर विराजमान है वहां दोस जब तक आपके जिवन से समापत नहीं होगा क्योंकि पिता का जबरिन लग जाता है तो मनुष्य की जिवन में चाहकर भी सफलता का जोग नहीं बन पाता म इसका रिकम को आप देखते हैं तो मैं आपको समझाना चाहता हूं जब तक आपकी पत्रीका से पित्रदोस रिणस मुक्त नहीं होगा तब तक आपके जिवन में सफलता का जोग नहीं बन पाएगा क्योंकि इतनी जल्दी तो आप पित्रदोस का पूजन नहीं करेंगे इसके को अब बता रहा हूं इस के दिन आपको इस महाँपाय को करना एक नारियल लेना है साथ में आपको 700 ग्राम चावल लेना है और एक दूद का पैकेट लेना है किसी नदी के किनार पर जाना अपने पुर्भजों का आवाहन करना है उनसे प्रातना करना है ये मेरे पित्रदे और एक दूद का जो पैकेट है उसको वहाँ पर चला देना है और तीन बार प्रिक्रमा कर लेना पीशे मुड़कर नहीं देखना है इस प्रियोग को करके देखे आपके जिवन में सफलता का युग जरूर बन जाएगा अपके सवालों के जिवाब लगतार अचारे जी दे रहे हैं हमारी कॉलर लाइन सभी खुली हुई है आप हमें फोन कर सकते हैं लेकिन अब समय हो चला है उस लखी कॉलर से बात करने का जिसे खुद तारेस सिटारे का रिक्रम से फोन लगाया जाता है और वो भागिश आली विजेता हमारे साथ जुड़े चलिए लगाते हैं उनको सीधा फो तो आज की लगी कॉलर हमारे साथ जुड़ चुगे स्वागते आपका कौन वो रहे हैं और कहां से बात कर रहे हैं आप अलो जी क्या नाम है आपका सबसे पहले आपको देर सारी बदाई तारे सिधारे में आपका स्वागत आप कारेक्रम की लखी कॉलर बनी है और आपके पास मोगा है जल्दी से अचारे जी से बात कर लीजिए और देट अबर्द बताईए अचरे जी नमस्कार जेमत अधी अचरे जी मुझे अपने चाचा के बारे में पूछना है देट आप बदाए जी उनकी देट आप पर थे 17 फेबुर्वरी 1977 जी और साथ पच्पन मिनिक शाम के और उनका जनम है पालगर के सवाल किया है क्या जानना चाहती है उनका इलेक्रिक का बिजनेस है और उसमें सब चगा पर पैसा पता हुआ है और उनके सब्सक्राइब बहुत जादा कर गया है और दूसरा यह है कि अपने अपने चाचा जी के लिए प्रस्ट ने किया है जैसा कि इनके पत्रिका में लगनिकेश्वामी कहां पर विराजमान है साथ में भावक अंदर विराजमान है और भाग भाव से जो है गुरुचान डाल दोशन की पत्रिका में लगा है हम ऐसे दोस्तों का विवेचन करते हैं जिसको आप कहीं गूगल पे भी जाके टाइप करेंगे तो आपको उसका पूरा विवेचन आप्राप्त कर सकते हैं जैसा कि इनके पत्रिकाए में जो सनी जी की महादशा चले है और अभी 11 जून 2018 तक कस्मा बिलकुल अच्छा नहीं इस समय के अंदर कोई व्यापार ना करें नहीं तिसमें इनके ज्वा में अचानक नुक्षान अचानक छती का जो जमा पूंजी का नास हो सकता है अगली कोई हमाई सत्व बैंककोक से जुड़े हैं आनंत स्वागत है आपका पूछी आजी नमस्ते नमस्ते बुरुजी नमस्ते जैमाता दी जैमाता दी और डाद को नौश के तीस मिनट और नौश के तीस मिनट कहां का जन में आपका जी जुड़े और क्या सवाल है आपका पुछी आनंत मैं केरियर से रिलेटेड है अभी तो जाक मैं उकलब बिजनेस से रिलेटेड अभी मैं बैंकाग में हूं लेकिन अभी कुछ सफलता प्राप्त नहीं हो पाय रही है चलिए अब सफलता प्राप्त होगी आप उपाय भी बनता है आगे बवी से कैसा रहेगा मिल्कुल आप परिशान नहीं हो जैसा कि आपकी पत्रिका का विवेचन किया है देखे सबसे पहले हमारी पत्रिका में जो ग्रह हमें पीडा देते हैं उन ग्रहों को समझना बहुत आवश्यक है और ग्रहों के नेचर को आपने समझ लिया तो आपके जीवन में सफलता का जो दोशान बहुत बनता चला जायेगा ग्रहा आपके जीवन में क्या बताते हैं किसी के साथ बुरा मत करिए कुछ बुरा के द्वारा हो चुका तो उसका कर्म प्रायशित कर लिजए जैसा कि आपके पत्रिका में हमने दोश देखा दो दोश आपके पत्रिका में अंगारक द वर्दासनिदोनों आपकी पत्रिका में दूसरे भाव में धनेश विराजमान है और कर्व भाव के सव्मी चंदरमा है। उन दोनों से पत्रिका में आमोश्या दोश बना हुआ है। तो आज हम आचारे जी से जाने की कोशिश कर रहे हैं की ग्रहे ऐसा खेल क्यों खेलते हैं नक्षत्र ऐसी चाल क्यों चलते हैं कि हमें किसी भी चाहे कारण वर्ष पारिवारिक सुख प्राप नहीं होता हम अपने परिवार से दूर चले जाते हैं इसका कारण तो हमें आचारी जी ने बताया लेकिन आचारी जी कई बार हम ये देख कि घर में जो है कलेश रहते हैं और इस तरह की परिशानिया रहती है मन मुटाव रहते हैं कोई किसी की बात नहीं मानता कोई किसी की बात नहीं सुनता बेवजह चोटी सी बात बड़ी हो जाती है तिल का पहाड बन जाता है पारिवारिक सुख छुमंतर हो जाता है मिलता ही न करते हैं जो हमारे गःस्थ जीवन में जो परिवारीक जीवन में जो तौड़ी दिर पहले चर्चा किया और किसी के पत्रिकाइ में अंगारक दोश्छ लगा हुआ है और चोटी सी चोटी बात पर विवात करना प्रणु अपने आप समस्ते हैं हर व्यक्ति दूसरी को नीचा दिखाने का अपरतने करेंगे ग्रहन दोश लगा है तो क्योंकि पुद्र दोश लगा है चांडाल दोश लगा है तो इससब चीजें हमारे जिवन में हो सकती है लेकिन ग्रस्त जिवन के स्वामी कौन है सबसे पहले उस ग्रह को हमें समझना भौत वस्यक्रट ऑफ ज clear हैं जिस परीवारिक अंदर गुरु का स्राप लगा है उस परीवारी के अंदर हम देखें किसी बहन बेटी का लें भीवा होता है तो गुरु को मजबूत करने कि कितनी चेहठा होती है बोलते हैं ना हाथ पीला कर रहे हैं हल्दी का सबसे ज़्यादा प्रयोग बताए जाता है बिवाह के अंदर सुख स्वभाग योगनी अगर आपके जो स्वभाग प्राप्त होता है सुख सांती का जो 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 बनता है सम्रिद्धी का जो बनता है वह सबसे बड़ा जो प्रभाव देते हैं वह महालक्ष्मी जी के माध्यम से होता है जब महालक्ष्मी जी का पूजन करते हैं उसमें आता है कि जिस घर तुम रहती है मन नहीं घबराता सब संभव हो जाता है मन नहीं घबराता जिस घर में महालक्षमी जी का प्रभाव होता है, उस परिवार की आनंद को आप देख सकते हैं लेकिन कई बार लक्षमी होने के बाद भी हमारे जिमन में अंगारक दोश बना हुआ है में मनगल महराज जी कैम हमांक किसी तक नहीं पहुंचा है पुलिस के किस से नहीं बना देते तब तक उनको सांत प्राप्त नहीं हो तो बाती है तो बेठर है हमारे घर में चो तनाव लडाई जगडे का जोग बन रहा है या कोई बिवाद बन रहा है अगर आपके घर में आप देखते हैं कि छोटी-छोटी बात उपर बिवाद बन रहा है तो कहीं न कहीं से आपके परिवार हैं प्रभवता समाः तहद भूमे पुत्र औ यमागरजा जिसे घर में आप रहते हैं उसके स्वामी कौन है समझ रहा है है न मंगल महराजी किससे प्रसंद होते हैं गुरू के माaddhyam से प्रसंद होते हैं गुरू का निचर क्या है धर्म, संसकार यस सबशा है आप करते हैं हमारी माताएं नजर क्यों उतारती हैं हमारी माताएं पूजा करती है न तो आर्थी क्यों उतारते हैं क्यों हमारे घर में जो नकारत्मक चीज़े हमन करते हैं क्यों करते हैं कि हमारे घर में अगर किसी प्रकार की नकारत्मक चीज़ है या दोश है पीड़ा है समस्या है वह स अबिर जब नाम सुना अगर आपके जीवन में इस प्रकार के समस्या बन रही है तो बेहतर है कि हरमान जी के अराधना करना आप ररम में कर देजे, मंगल महराजी को ठीक कर लेजे, फिर आप देखेगा आपके चीवन में आनंद का यूग बन जाएगा तो आनंद का यूग बनेगा कैसे, वो कौन सा खास उपाए है जो चमतकार दिखाएगा लेकिन करने में भी सरल होगा मादुरगा की कैसे कृपा हासिल होगी, कि घर में सुक्षान्तिक आवास हो, पारिवारिक सुक, परिवार के हर सदस्य के भाग्ये में बने और उसका वो ग्रहन करे चलिए जानते हैं, वो महा उपाए हचारे जी से वस्तु बताई गई है, गर बहुत इसको आस्था के साथ अगर आप करते हैं, क्या करना है, नारियल से बने हुए कोई भी भूजन बना दिजिए, मिठाईया होती है, मादुरगा जी के मंदर में जाकर कर आप दान करते हैं, तो बिस्वास मानिए, आपकी जीवन में और अगले कॉलर भी हमाईसद बैंकोक से ही जुड़े हैं, अखिला नंची स्वागत है, पूछे जी मेडम नमाकार, नमसकार, पंडिल प्राम, जैमातादीर, जी मैं अपने वारम जनना चाहता हूं, मेरा जन्म है 25 अप्टूबर, पचीस, 60, 60, 60, 60, समय बताईए, अब सुब़न है, सुब़न मारमिं का चाहर बज करके 3 मिनट, 3 मिनट, 0-3 प्रज्ट इन मिनट जनमस्थां, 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 देवरिया इस तर परदेश, जी सावारिया इस वारिया उस्तर परदेश, आपना कि हमारे सब्सक्राइब करना पढ़ेगा की सफ़लों बिल्कुल आपको हम समझाना चाहते हैं जैसे कि आपके पत्रिका में विबेचन किया है दसम का मंगल आज मंगल महराजी की थोड़े दिर पहले हमने चर्चा किया है दसम का जो मंगल है कुल दीपक योग बनाता है ऐसे जो जातक होते हैं जर्म जाती नायक होते तो आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है राहुजी की मादसा चले राहुजी आपके पत्रिका में द्वादस भावक अंदर बिराजवान है थोड़ा सुरुवात में राहुजी ने आपको जरूर पेंद दिया होगा लेकिन राहुजी का जो प्रभाव जो जो चमतकार जो अपने जीवन में ख्याती आपको प्राप्त होई होगी वहां राहुजी के समय में ही प्राप्त होई होगी अभी आपके पत्रिका में हम आपको समझाना चाहते हैं जो बरतमान में समय चल ला है बहुत बहतरीन समय च चाहिए और सूरिय के अंदर अपने पिता का दर्सन करना चाहिए उनसे प्रातना करना चाहिए है सुर्य दियो हमारे पिता की घुरपा हमारी जीमन में प्रातोस इसकारिय को आपको करना चाहिए तीसरी चीज मैं आपको समझाना चाहता हूँ 29 अक्टूबर 2018 से आपके जोन उच्च कोटी का राज्योग प्रारंब हो रहा है पन्ना अरतना अब धारन कर लिजे और विश्ट दोस्की सांती जरूर कर लिजेगा क्योंकि सनी महाराजी गुप्त सत्रूओं के कारक भी होते हैं इस उपाय को करके देखेंगा आपके जिवन में ख्याती प्राप्त फूती चली जाएगी और अगली कॉलर हैदराबाद से हैं किशोर जी स्वागते बूची अगली प्राप्त कर देखेंगा है किशोर जी प्राप्त कर लिजह के आपका दीसरी बार पूल लग रहा है कारेकरम में चली जादी से डॉट अबग बढ़ाईगे आप आप दो गिन तकर आप सिर दूराथ करर तक आप रह वालाजी बायत करो तरत अग्स तक आप में पर तक रह वह रहा है समय क्या है शुबाद दस बजे जनमस्थान कहा है इदरबाद करिए बिल्कुल आप नोट करिए आपको परिशान होने के जरुरत नहीं है संसार में देखे क्या होता है सुख और दुख भगवान के माध्यम से मनुश्री के जिवन में प्राप्त होता है हम जिस प्रकार के कर्म करते हैं हमारे ग्रह के माध्यम से वही प्राप्त होता हम मेठी बाते नहीं करना चाहते हमने कुछ ऐसा कर्म जरूर किया है जिसके माध्यम से हमें ग्रह पीड़ा देते है आपकी पत्रिका में बुद्ध चांड डाल दोश लगा है उसका आपको निदान करना चाहिए मंगल महराजी साथ में भाव के अंदर बैड़ करके आपकी पत्रिका में गरस्ट जीमन में घर में तनाव का योग बना सकते हैं पन्ना रतने धारण करें गणेश जी के मंदर में जा करके मोदक का भोग लगाएं गणेश सील सका पाठ करें उसे प्रातना करें हे गणेश जी महराजी आप तो बिगन हरता हैं सभी प्रकार के बिगनों को दूर करने का सामर्थ आपके पास में हैं हमारे जीमन में आनंदिका युग बना दिए सची आस्था के साथ इस उपाय को करके देखेगा जीमन में सफलता का युग बन जाएगा बहुत बहुत शुक्री आपका अचारी जी स्टूडियो में आने के लिए दर्शिकों को इतने अच्छे उपाय बदाने के लिए जिसे वो सरलता पूर्वक भी कर सकते हैं और आसानी से अपने जीवन में ढाल भी सकते हैं और इसी के साथ कारिक्रम में इतना ही लेकिन कल फिर एक नए विशे के साथ होंगे हाजिर कारिक्रम को लेकर तुलहाल दीजिये इजाज़त नमस्कार जे माता दीजिये जे माता दीजिये यह मेरा इस्तिफा क्यों? सर यहां के ट्यूब लाइट से मेरे को अलर्जी होता है सर ओके? मुझे यहां का वास्तु पसंद नहीं है रोकेट साइन्स सीखना है मुझे बॉलिवुड में जूनियर आटिस का रोल मिला है सर सर मेरा रिजिश अजा का क्या? एक से घटिया रिजन दे के रिजाइन कर रहा है? आपने मुझे को HIV के कारण जॉब से निकाला था वो नहीं था घटिया रिजन भेदभाव उनके साथ कीजिए जो HIV पॉजिटिव लोगों के साथ भेदभाव करते हैं मुझे यहां का HIV एक्स अपने पंग को नहीं मार सकता खबरे उस प्रदेश से जिसके कुछ खास माइने हैं इस देश में उसर प्रदेश के सिस्ता पालुका हर उसर बेक ये उसर प्रदेश लाइब बेर साथ सिर्फ लाइन डियाप हर फ्रदेश के लाइने हैं झालुकाण, हम कर दो, इसर अपने हैं जहां कैसे जुड़ा हैं, किस खबर से आपका सरुका है, खबरों पर बहस का सबसे बड़ा में, जहां हर खबर पर फैस्टा करेंगे आप मेरे साथ, खबर हमारी पैसला आपका, खबरे उस प्रदेश से, जिसके कुछ खास माइने हैं इस देश में, उत्र पर बेश किस तबालुका, हर उत्तर, बेक ये उत्तर पर बेश लाइब, बेरे साथ, सिर्फ लाइन डिया पर खबरे उस प्रदेश से, जिसके कुछ खास माइने हैं इस देश में, उत्तर प्रदेश किस तबालुका, हर उत्तर, देखिए उत्तर प्रदेश लाइब, मेरे साथ, सिर्फ लाइब इंडिया पर बेस्पी संस्तापक काशीराम की पुने तितिपा, मायावती ने एस पी बीजेपी पर साधा निशाना कहा सपसरकार में बड़ी गुंडा गर दी, मोदी पर जन्ता को ठगने का लगाया आरू, पूचा कहां है, तंजालाग रुपे योगे में फिर लगे पाकिस्तान और चीन के खिलाफ नारे, बालुचिस्तान में पाक चीन एकनॉमिक कॉरिडोर के खिलाफ विरूद पर दशाए आतंकी हमले को देखते हुए, आईपी ने जारी किया एलर्ट, जब मुकश्मीर में सेना और पुलिस को बना सकते हैं निशाना, पुलिस और सेना के हथियार लूटने का है आतंकियों का मकसद पुल्वामा की तुमलाहल पुलिस चौकी पर आतंकियों का हमला गाउं की सुरक्ष में तैनात, पुलिस कर्मियों के छीने हथियार पुरी मंत्री राजना सिंग ने पाकिस्तान को दीचे तावनी कहा भारत कभी नहीं कर सकता हमला लेकिन जवाब देने के लिए गोलियों की गिंती नहीं करेगा भारत राहुल गांदी के सर्जिकल वाले बयान को लेका बीजेपी का हला बोल, लखनव समेत उतर प्रदेश के सभी जिला मुख्यालों पर करेगी विर्दर्शन, राहुल के फूके उतले मारत न्यूजिलेंड के बीच तीसरे डेस्ट मैच का दूसरा दिन विराट कोली और आजिक के रहाने की शतक से टीम इंडिया की स्थेती मस्गूफ नहीं स्वागत आपका लाइव इंडिया पर आपके साथ मैं हूँ ज्योती विने कपूर तो चीन ने एक बार फिर मसूद अज़र को आतंकी घोशित करने को लेकर अडंगा लगा दिया है। चीन ने अपनी दूसरी तखनी की अरचन का बचाव करते हुए कहा कि भारत के आवेदन पर अलग-अलग राय थी और बीजिंग का भी सभी पक्षों के साथ विचाव इमर्श कर और समय लेना है। भारत की आलोचना पर प्रतिगिर्या व्यक्त करते हुए चीनी विदेश मंदरवाले ने कहा कि सेंग्त राश्ट्रे की समीती संख्या 1267 को सदस्य देशों की तरफ से सौपी गए आवेदन को सेंग्त राश्ट्रे सुरक्षा परिशत के प्रासंगिक प्रस्तावों की UNSC का एक मात्र सदस्य है जिसने अज़र पर प्रतिबंद का विरोध किया उसका दावा है कि अज़र के खिलाब भारत के आवेदन पर अलग-अलग राय थी जैशे महम्मद का सरगना मसूद अज़र जिसे 1999 में कंधार विमान अपरण कांड के बाद भारत से रिहा करना पड था ये भारत की मजबूरी थी क्योंकि इंडिया ने अयर लाइन्स के फ्लाइट 814 के 168 यात्रियों को सही सलामत आतंकियों के कबजे से चुडाना था मसूद अज़र छूट गया लेकिन उसके बाद मसूद अज़र ने भारत के खिलास जो जंग छेड़ी है वो आज तक खत्म नहीं हुई भारत के चंगल से छूटते ही मसूद ने जैशे महम्मद बनाया और भारत के खिलाफ जहर और जंग का एलाग कर दिया सुधाकर हम देख रहे हैं एक बाद फिर अरंगा लगा दिया है चीन ने और मसूद अज़र को बैन होने से रुखवा दिया हलाकि इस पर भारत ने सुरक्षा परिशत को भी खरी-खरी सुनाई है कि पाकिस्तान को अगर बीचो न करता चीन तो पाकिस्तान जितना अभी अलग खरा है उससे ज़्यादा उसके हालत खराब होते हैं पंद्रह देशों में से सौदा जो है वो सपोर्ट में है भारत के अकेरा सीन है जो बहाने बाद ये बना रहा है कि कतने की रूप से जोहेश पर साचा करने की ज़रुत है और तवाम सारे देशों के अलग बिचार है ये बेसिकली कोई स्टेंड नहीं है कि जिसको की अस्थाई जो वहां के मेंबर से वनाटेड नेशन के वो इस बात को मानें ये सिर्फ उढ़ाय रखने का मसला है और उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान का अगर वो सपोर्ट नहीं करता है तो पाकिस्तान उसके लगे हुए अ सबस्टान का लिए आगा सबस्टान कोई लिए ये वाद वा ये है